प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel GS BY ISHWAR SIR में। तो आज हम 11वीं क्लास के जो 11th क्लास है उसके दूसरे chapter we are not afraid to die, हम डरते नहीं हैं। अफ्रेड का मतलब होता है भयभीत होना, अफ्रेड का मतलब होता है भयभीत होना। टू डाई मरने से, if we can all be together, together का मतलब होता है एक साथ, यदि हम सभी एक साथ हैं तो हम मरने से नहीं डरते। ये कहानी दो अंग्रेज लेखकों के द्वारा लिखी गई है, एक का नाम है गॉर्डन कुक और दूसरे का नाम है एलन ईस्ट। और ये जो कहानी है ये एक साहस की कहानी है, हिम्मत की कहानी है। और इस कहानी में एक गॉर्डन कुक है, उसका परिवार है और क्रूमैन के द्वारा पानी और लहरों के साथ युद्ध में जीवित रहने का वर्णन है। और जुलाई 1976 में लेखक और उसकी पत्नी मैरी, बेटा जोनाथन जो 6 साल का है, बेटी सुजैन जो 7 साल की है, प्लाईमाउथ इंग्लैंड से विश्व के चक्कर लगाने के लिए नाव से यात्रा शुरू करते हैं। तो जो उनकी कठिनाइयाँ आती हैं और, और जो उनके मुसीबतें आती हैं उनके बारे में इसमें वर्णन है। तो आज हम इसका पहला भाग करेंगे, जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है, फर्स्ट भाग है इसका, उसे करेंगे। ऐसे दो भाग और होंगे क्योंकि कुल लगभग 21 प्रश्न हैं, तो एक साथ 21 प्रश्न नहीं करेंगे हम, सात-सात प्रश्न तीन हिस्सों में करेंगे ताकि ज़्यादा बोझिल भी ना लगे हमें। और ये जैसे हमने फर्स्ट लिखा है, इसको आप इसी तरह से लिख सकते हो। फर्स्ट जो हमारी, अ, अरबिक लैंग्वेज है, 1 2 3, इनके साथ आप फर्स्ट, सेकंड या थर्ड लगा सकते हो। अगर रोमन में आप लिखते हो तो इसके साथ में आप एस टी नहीं लगाओगे, अगर इसके साथ आप एस टी लगाते हो तो वो गलत हो जाता है, या आप सेकंड ऐसे लिखते हो तो ये आपका गलत है, क्योंकि वो पहले ही फर्स्ट है, पहले ही सेकंड है, उसके साथ में बाद में एस टी या एन डी लगाने की आवश्यकता नहीं होती। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है we are not afraid to die, हम भयभीत नहीं हैं मरने से। हु स्पीक्स, कौन बोलता है, दीज वर्ड्स एंड व्हेन, कब और क्यों। तो यहाँ पे ये देखिए स्पीक्स आया है, तो स्पीक्स के लिए मैंने जैसे आपको बताया कि प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस में जहाँ कहीं भी अगर काम करने वाला एक वचन हो, कर्ता अगर एक वचन हो, तो वर्ब की पहली फॉर्म के साथ एस या ई एस लगता है। ये बात आपने हमेशा ध्यान रखनी है। तो इसका उत्तर क्या है, द नरेटर्स सन, कहता जो नरेटर का बेटा है जोनाथन, 6 ईयर्स ओल्ड, जो 6 साल का है, यहाँ पे देखिए 6 है, बहुवचन है तो ईयर के साथ एस लग गया है। मेड दिस रिमार्क, वह कहता है यह बात, व्हेन, जब हिज फादर, उसका फादर, वेंट इन टू कंफर्ट, जब उसका पिता आराम करने के लिए जा रहा होता है। बट डैडी, किंतु पिताजी, ही वेंट ऑन, वह जाता है, we are not afraid, हम भयभीत नहीं हैं, ऑफ डाइंग, मरने से, if we can all be together, यदि हम सब साथ साथ हैं। You and mummy, Sue and I, आप और मम्मी, शू और मैं। उसकी बहन का नाम शू है और कहता है कि अगर हम चारों एक साथ हैं तो हम मरने से नहीं डरते। तो चलिए ये जैसे देखिए ये यहाँ पे चित्र है, ये लेखक है, उसकी पत्नी है, ये बेटा है छोटा और ये बेटी है बड़ी। तो चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। ने-, नेम द वोयागर्स, Who set sail from England to reach Australia. कहता है नेम द वोयागर। वोयागर्स होते हैं समुद्री यात्री। हु सेट, जो सेट करते हैं या शुरू करते हैं, सेल, सेल होता है नाव चलाना, from England to reach Australia, England से ऑस्ट्रेलिया पहुंचने के लिए। Answer, it was a small family, यह एक छोटा परिवार था। द पेरेंट्स, माता पिता, एंड their two kids, और उनके दो बच्चे। The narrator was a thirty seven years old businessman, यहाँ पे ए ईयर्स लगेगा, सॉरी एस नहीं लगा रखा। His wife Mary and their two children, और उनके दो बेटे। अब चिल्ड्रन के साथ एस नहीं लगेगा क्योंकि चाइल्ड होता है वो एक वचन होता है और चिल्ड्रन होता है वो बहुवचन होता है, तो ये पहले ही बहुवचन है, अब इसके साथ एस लगाने की आपको ज़रूरत नहीं है। डॉटर शू, उसकी जो बेटी है शू, एंड सन जोनाथन, और उसका जो बेटा है जोनाथन। आगे देखिए तीसरा प्रश्न, व्हाट प्रिपरेशन, प्रिपरेशन होती है तैयारी। Did the narrator make for the long journey, did का मतलब है की थी, द नरेटर लेखक, make for the long journey, लंबी जो यात्रा थी उसके लिए नरेटर ने क्या कुछ तैयारी की थी। तो इसका आंसर है द नरेटर लेखक वांटेड चाहता था to fulfil his dream, fulfil होता है पूरा करना, हिज ड्रीम अपने सपने को, तो नरेटर अपने सपने को पूरा करना चाहता था, ऑफ सेलिंग नाव चलाना, अराउंड द वर्ल्ड दुनिया के चारों ओर, लाइक की तरह कैप्टन जेम्स कुक, ये कैप्टन जेम्स कुक था जिसने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया था, तो वह भी चाहता था कि मैं उसको कॉपी करूं और उसको जैसे उसने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया था मैं भी पूरी दुनिया का चक्कर लगाऊं। He worked on the project, project होता है कार्य, वह इस कार्य पर काम करता है फॉर सिक्सटीन ईयर्स, सोलह सालों तक, एंड स्पेंट और बिताता है ऑल हिज लेजर टाइम, अपना जो फुर्सत का समय है, खाली समय है उसे in mastering the art of navigation. Navigation कहता है नौ परिवहन को, नौका चालन का या नौका से संबंधित जो भी ज्ञान है उसको पूरा करने के लिए, उसमें मास्टरी प्राप्त करने के लिए वह सोलह साल तक काम करता है। ही बिल्ट, वह करता है हिज वे वाकर, यहाँ बिल्ट है, build built way walker, way walker उस जहाज़ का नाम है, a twenty three metre long boat weighing thirty tons, एक तेईस मीटर लंबी और तीस टन की जो वजनी किश्ती है उस किश्ती को तैयार करने के लिए वह अपना समय बिताता है और वह यह बनाता है। आगे देखिए चौथा प्रश्न, हाउ डज कैसे द आथर डिस्क्राइब्स, डिस्क्राइब का मतलब होता है वर्णन करना, डिस्क्राइब का मतलब क्या होता है वर्णन करना या बताना किसी बात के, वे वॉकर, वे वॉकर के बारे में। तो इसका आंसर देखिए, Way Walker was the name, Way Walker क्या था, नाम था, गिवन दिया गया, to the narrator's boat, narrator की जो नाव थी उसको। It was professionally build, professionally होती है व्यावसायिक रूप से, क्या होती है व्यावसायिक रूप से, और जो इसके विपरीत होता है उसकी वो होता है एमेचर, व्यावसायिक।
एक्सपेडिशन होता है अभियान। तो ये जो अभियान था वाज डिफ़िकल्ट, मुश्किल था एंड रिस्की। तो यहाँ पे एक बात आपने ध्यान रखनी है कि टी के बाद में अगर आई ओ आ जाता है तो श की आवाज़ आती है। जैसे आपने रेशियो शब्द सुना होगा, R A T I O. अब कई बच्चे इसको रेटियो कह देते हैं, रेटियो नहीं होता, ये रेशियो होता है जिसे हिंदी में अनुपात कहते हैं। या आपने एक शब्द सुना होगा station, S T A T I O N, तो इसमें भी टी आई ओ जो है उसका हम श बनाते हैं, स्टेशन कहते हैं हम इसे। क्या कहते हैं? Station. The narrator knew it, लेखक इसे जानता था। द साउदर्न इंडियन ओशियन, जो दक्षिण भारतीय समुद्र था, वाज नोवन, जाना जाता था, टू बी वेरी रफ, बहुत मुश्किल एंड स्टॉर्मी और बहुत तूफान वाले मौसम के लिए। दे फेसड, फेस का मतलब होता है चेहरा, और फेसड, फेस शब्द अगर वर्ब के रूप में यूज होता है तो इसका मतलब होता है सामना करना। फेस माने चेहरा भी होता है अगर वो नाउन है। His face is very beautiful, उसका जो चेहरा है वेरी ब्यूटीफुल है। यहाँ पे क्या है ये his face, उसके चेहरे की बात हो रही है तो ये यहाँ पे नाउन है। लेकिन अगर ही फेसड, तो यहाँ पे आप देखिए जैसे हम दे फेसड, उन्होंने सामना किया स्ट्रॉन्ग विंड्स, मजबूत लहरों का, फॉर सेवरल वीक्स, कई हफ्तों तक, after leaving Cape Town, Cape Town छोड़ने के बाद में। तो आपने अफ्रीका महाद्वीप देखा होगा, जैसे आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए ये अफ्रीका महाद्वीप का मैप है, और इस अफ्रीका महाद्वीप का जो मैप है, इस मैप के अंदर सबसे नीचे यहाँ पे ये केप टाउन है। तो ये यहाँ पे केप टाउन में पहुँचे थे वो लोग, और अफ्रीका महाद्वीप में, और कहाँ से चले थे वो, वो यहाँ पे इंग्लैंड से चले थे। अगर आप इंग्लैंड को देखना चाहो तो जो इनका ऊपर का हिस्सा है यूनाइटेड किंगडम जिसे कह रहे हैं, ये इंग्लैंड है। तो यहाँ से वो चले थे और यहाँ से वो समुद्र के रास्ते, इस रास्ते से होते हुए यहाँ पे वो केप टाउन के पास पहुँचे हैं। तो चलिए आगे चलते हैं इससे आगे। ऑन जनवरी सेकेंड, दो जनवरी को द बोट कन्फ्रंटेड, फ्रंट का मतलब होता है सामना, फ्रंट का मतलब होता है सामना, तो कॉन्फ्रंटेड भी सामना करना, सामना करती है हाई सी वेव्स, ऊंची समुद्री लहरों से, विच डैमेज्ड, जो नुकसान पहुंचाती है इट इसे, किसे, वेव वेकर को। डेथ सीम्ड सर्टेन, सर्टेन का मतलब होता है निश्चित, जो मृत्यु है वो निश्चित लग रही थी। It was their hard work, hard work होता है सख्त मेहनत, एंड गुड लक और अच्छा भाग्य, दैट दे सर्वाइव्ड, कि वो जीवित बच गए, and reached the small island, और छोटे से आइलैंड पे पहुंच जाते हैं जिसका नाम होता है ली एम्स्टर्डम, और उसका नाम होता है ली एम्स्टर्डम। तो आगे चलिए, इससे छठा प्रश्न देखते हैं। Who were the two crewman, दो क्रूमैन कौन थे, नाविक, taken by the narrator, narrator के द्वारा जो लिए गए थे। What was their contribution, उनका योगदान क्या था टू दिस प्रोजेक्ट, इस प्रोजेक्ट में। तो चलिए, at Cape Town, Cape Town में the narrator took a timely and very wise step. Cape Town जैसे मैंने आपको बताया था अफ्रीका महाद्वीप में सबसे नीचे है, साउथ अफ्रीका में पड़ता है शहर।
वहाँ पे जो नरेटर है वो एक बहुत अच्छा और बुद्धिमत्ता का निर्णय लेता है। बिफोर गोइंग ईस्टवर्ड, पूर्व की ओर चलने से पहले ही इंगेजड, वह काम में लेता है। इंगेजड का मतलब होता है किसी को किसी काम के लिए रखना। वह काम में लेता है टू क्रूमैन, दो क्रूमैन को। क्रूमैन कौन होते हैं? जो नाव की पतवार वगैरह चलाते हैं या, अ, मतलब जहाज़ों को चलाते हैं। एन अमेरिकन, ये देखिए यहाँ पे ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है, एन का मतलब होता है एक, और ये कहाँ पे लगता है? वहाँ पे लगता है जहाँ पे स्वर की आवाज़ आती है। तो an American named Larry and Swiss, जिसका नाम होता है Larry, and a Swiss, Swiss है स्विट्जरलैंड का निवासी, नेम्ड हरब, जिसका नाम हरब है, टू हेल्प देम, उनकी सहायता करने के लिए, टैकल संभालने के लिए, द वर्ल्ड्स रफेस्ट सी, जो दुनिया का सबसे रफेस्ट सी है, सबसे खतरनाक जो रफेस्ट है उसको, समुद्र को संभालने के लिए, द साउदर्न इंडियन सी, दक्षिण भारतीय समुद्र। द क्रूमैन, जो क्रूमैन है, वर्कड वेरी हार्ड, बहुत सख्त मेहनत करते हैं, to pump the water out, पानी को बाहर पंप करने के लिए। पंप का मतलब होता है किसी चीज़ को बाहर फेंकना। दे रिमेन्ड चीयरफुल, वे रहते हैं, रिमेन्ड का मतलब रहना, चीयरफुल खुशी से, एंड होपफुल और आशावान, even when they stood face to face with death, और वो उस समय भी आशावान रहते हैं और खुशी से भरे हुए रहते हैं जब उन्हें मृत्यु का सामना करना पड़े या मृत्यु उन्हें सामने दिखाई दे। तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं जो हमारा अंतिम प्रश्न है। What did the narrator know, narrator क्या जानता है about the southern Indian sea, दक्षिण भारतीय समुद्र के बारे में। Did his fear come true, और क्या उसका जो भय है वो सच होता है। द नरेटर, जो नरेटर है, न्यू वेल, अच्छी तरह जानता है, that the southern Indian Ocean, कि जो दक्षिण भारतीय जो समुद्र है, toward the east of Cape Town, जो कि केप टाउन जो शहर है उसके ईस्ट में है, was very rough and dangerous, बहुत रफ है और बहुत ही खतरनाक है। सो ही हायर्ड, हायर्ड का वही मतलब था जो हमने पहले लिया था, इंगेजड, हायर्ड का मतलब था किराए पे लेना किसी को या किसी को रख, काम पे रखना। Two crewman to help him, दो क्रूमैन को अपने साथ रखता है अपनी सहायता के लिए। Yes his fears came true, हाँ उसका जो भय है वो सच हो जाते हैं। As they started facing strong gales, gales का मतलब होता है तूफान, समुद्री तूफान, क्योंकि उसका जो भय है वो सच हो जाता है जैसे कि वो स्टार्टेड करते हैं, शुरू करते हैं फेसिंग सामना करना, स्ट्रॉन्ग गेल्स मजबूत तूफानों का या बड़े तूफानों का। As they left Cape Town, जैसे ही वो केप टाउन को छोड़ते हैं। दे कंटिन्यूड, वे शुरू करते हैं फाइटिंग लड़ना, गिगनास्टिक, गिगनास, गिगनाटिक होता है भीम का या बहुत बड़ी, वेव्स एंड विंड्स और लहरों को, for more than a week, और लगभग एक हफ-, एक सप्ताह से भी ज़्यादा समय तक वो बड़ी और विशाल भीमकाय लहरों से लड़ते हैं, उनका सामना करते हैं। तो ये जैसे देखिए ये उसकी किश्ती है जो उन्होंने नाव बना रखे थे और यहाँ पे जो लहरें उठ रही हैं और उठ रही हैं, इन लहरों का वो सामना करते हैं। तो इसी के साथ ये जो हमारा पहला भाग है वो समाप्त होता है। दूसरा भाग भी जल्दी ही बनाएंगे जैसे ही समय लगेगा। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा, और अगर पसंद आए तो ये आपका चैनल है, इसे लाइक और सब्सक्राइब कर देना। Thank you, have a nice day.